नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं हिमांशु और आप देख रहे हैं हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर। आइए नजर डालते हैं आज की खबरों पर। Muzaffarnagar जनपद के पुरकाजी बाईपास पर स्थित एस एम डिग्री कॉलेज में छात्र छात्राओं ने फीस वृद्धि को लेकर धरना प्रदर्शन किया, जहां कॉलेज के बच्चों ने बताया कि सहारनपुर मंडल में मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय द्वारा फीस वृद्धि को लेकर बच्चों ने अपना विरोध किया है। वो कहा कि हमारा भौगोलिक क्षेत्र खादर है, जो कि अत्यंत पिछड़े क्षेत्र में आता है, जिसके साथ ही यहाँ बाढ़ की स्थिति बनी रहती है, इसके कारण रोजगार भी ना के बराबर है और उनकी आर्थिक स्थिति कमजोर है, जिसको देखते हुए मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय द्वारा की गई शुल्क की वृद्धि के कारण उन्हें अपना अध्ययन निरंतर रखने में असमर्थ हैं, जिससे उनका भविष्य अंधकार में होने की संभावनाएं बनी हुई है, जिसका पूर्ण दायित्व मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय का होगा। उन्होंने कहा कि हमारे भविष्य को दृष्टिगत रखते हुए यदि मां शाकुंभरी विश्वविद्यालय परीक्षा शुल्क कम नहीं करती तो उनके भविष्य के लिए उन्हें धरना प्रदर्शन करने को मजबूर होना पड़ेगा।
सर, ये पर, धरना प्रदर्शन इसलिए चल रहा है क्योंकि जो माँ शाकुंभरी विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी है उन्होंने परीक्षा शुल्क बढ़ा दिया है। हम चाहते हैं कि वो इसमें वृद्धि ना करके इसको कम कर दिया जाए, क्योंकि पहले जो एग्जामिनेशन फॉर्म भरे जाते थे वो ईयर वाइज भरे जाते थे, अब सेमेस्टर वाइज है। तो पहले तो उनकी फ़ीस जो थी चौदह सौ थी, हद से हद पंद्रह सौ, अब उन्होंने बत्तीस सौ रुपये कर दिया है। तो ऐसे तो हमारी एक साल की चौंसठ सौ रुपये होगी। हम गरीब घर के बच्चे हैं, कोई अमीर घर के बच्चे थोड़ा ही ना है। सरकार बोलती है कि बेटियों को पढ़ाना चाहिए, सपोर्ट करती है, लेकिन अब सपोर्ट करने के बजाय वो तो ये सोच रहे हैं कि बच्चे घर पर बैठ जाएँ, ऐसे थोड़ा ही ना चलेगा।
अब जी हम इसमें ये मांग कर रहे हैं कि ये कम करें। पहले ईयर वाइज था चौदह सौ, अब हद से हद होना चाहिए सात सौ या साढ़े सात सौ। सेमेस्टर वाइज हो गई है छः महीने की। अब हम ये ये देखिए, हम दो बहनें हैं, हमारे तो तेरह तेरह हज़ार रुपये बैठ रहे हैं ना पूरे साल के, चौंसठ सौ इनके, चौंसठ सौ मेरे, तो तेरह हज़ार हो रहे हैं।
अच्छा, ये आपका धरना प्रदर्शन कब तक चलेगा?
जब तक ये कम नहीं होएगा तब तक चाहे हमें यहाँ पे पूरा दिन बैठना पड़े, हम भूखे प्यासे यहाँ पे ज़रूर बैठेंगे, क्योंकि हमारी हक की लड़ाई है। इतने पैसे हम कहाँ से देंगे, आप ये बताइए। हमारी मम्मी भी बीमार है, हमारे पापा भी बीमार है, एक भैया काम करते हैं, उनका घर का खर्चा चल जाता है इन पैसों से। अब हम फीस कहाँ से दें? और और एक हम स्कॉलरशिप के भरोसे है, और स्कॉलरशिप आधे बच्चों की आती नहीं है, तो वे कहाँ से भरे फीस, ये बताइए आप पहले तो।
ये कहेगा धरना प्रदर्शन है।
सर ये फीस को लेके धरना प्रदर्शन है क्योंकि आधे बच्चे ना इसी फीस को लेके, आधी लड़कियां, उनके घर वाले, मतलब लड़के हो या लड़की हो, मतलब उसी फीस के मतलब इतनी बढ़ा दी है कि बत्तीस सौ रुपये कहाँ से देंगे एक सेमेस्टर की, दो साल के बाद साठ सौ चौंसठ सौ रुपये हो गए, तो बच्चे कहाँ से देंगे। इसी को लेके आधी लड़कियां घर बैठ गई हैं हमारे साथ वाली ही, सोच सोच के कि कहाँ से देंगी, किसके पास होगा, किसके पास भी इतने पैसे नहीं है कि एक सेमेस्टर के, वो भी एक सेमेस्टर के बत्तीस सौ दे सकें। पहले बारह सौ थी नॉर्मल, इस बार जो है बत्तीस सौ कर दी गई है। और आधी लड़कियां, मतलब हमारी सरकार क्या बोल रही है कि लड़कियों को पढ़ना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए।
बेटी
आगे वो जब ही बढ़ेंगी जब फीस माफ़ होगी। अब इतनी फीस वो कहाँ से देंगी बताओ? या तो वो आगे बढ़ी जाएंगी या पढ़ी लेंगी।
नहीं, सरकार का तो नारा है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, और उसमें फीस वृद्धि हो रही है, इसमें क्या कहेंगे?
सर इसे फीस वृद्धि को कम करना चाहिए, जहाँ बढ़ाने की चीज़ें वहाँ बढ़ा नहीं रही है।
कब तक रहेगा आपका पर्दा धरना?
जब तक ही रहेगा जब तक कम नहीं होगी हमारी। हम सुबह से बैठे हैं और कल या परसों जब तक भी नहीं कम होगी हम ऐसे ही बैठे रहेंगे।
ये धरना प्रदर्शन कहाँ कहाँ चल रहा है?
सभी जगह चल रहा है, हर कॉलेज में, ये हर के सब कॉलेजों के साथ में हो रहा है, हमारे साथ नहीं है। माँ शाकुंभरी कॉलेज में यूनिवर्सिटी की मतलब फीस बढ़ाई गई है, तो माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी के जितने भी कॉलेज हैं सभी धरना दे रहे हैं। इतनी फीस हम कहाँ से देंगे बताओ?
वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। कल फिर होंगे हाजिर कुछ नई और ताज़ा खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार। देखते रहिए हलचल इंडिया, बेबाक खबर तेज असर।